दोस्तों आज का वीडियो जो में लेकर आई हूँ वो है कुदरती तरीके से आप अपने रंग को कैसे गोरा कर सकती हैं वो भी बहुत ही असान टिप्स फोलो करके गोरा रंग पाना बहुत इसी है वो भी घर पर मुझूद कुछ रेमेडीज कुछ चीजों की हल्प से दोस्तों अगर आपकी स्किन काफी डल हो चुकी है काफी रूखी है और काफी बेजान है तो आप इन रेमेडीज को यूज कीजिए इनकी हल्प से आप कुदरती तरीके से अपने रंग को गोरा कर सकती है वो भी पर्मेनेंटली जी दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं फर्स ट्रेमेडी के लिए आपको चाहिए उसके लिए आपको 100 गराम इमली चाहिए आपको 100 गराम इमली को गरम पानी में डाल देना है दो घंटे के बाद आपको इमली को अच्छी तरह से मसल मसल के उसका पलप निकाल देना है तो आपने उस पलप को सोप की तरह यूज करना है यानि कि उसे अपने पूरे श्रीर पर अपनी बॉडी पर जहां पर आपकी स्किन डैमेज हो गई है या फिर एलर्जी की प्रॉब्लम है या फिर स्किन काफी जादा रूखी बेजान है वहाँ पर इस पल्प को अच्छी तरह से लगा लीजिए 15 मिनट तक कैसे रहने दीजेगा फिर हलके गुर्गुरे पानी से नहा लीजिए अगर आप ऐसा हर रोज करती है या फिर एक दिन स्किप करके करती है तो आपकी स्किन डैचरल तरीके से गलो करने लगेगी शाइन करने लगेगी और स्किन पे जो छोटी मोटी अलर्जी जैसी प्रॉब्लम्स है टैंक के प्रॉब्लम है या बेजान स्किन है आपकी ये सभ 100 ग्राम गाजर लेनी हैं और उनका जूस निकाल लेना है और उस जूस में आपको 10 ड्रॉप्स नीमु की रस की मिक्स करनी है और साथ में आपके सुआद उनसार आप उसमें बलैक सौल्ट यानि के काला नमक मिला सकते हैं इसको आपने वीक में दो बार पीना है यह आपकी skin को अंदर से clean करेगा, deeply clean करेगा और natural तरीके से आपकी skin को गोरा बनाने में आपकी बहुत मदद करेगा वीक में इस juice को दो वार जरूर पीजेगा, इससे आपकी skin गोरा होने में बहुत help करेगा यह juice जो next remedy है, उसके लिए आपको चाहिए उसके लिए आपको चाहिए 8 से 10 पत्ते आपको धनी के चाहिए यानि के coriander के 5 drops आपको नीबु की चाहिए नीबु के रस की और 7 साथ आपको 8 से 10 पत्ते चाहिए पुधीने के आपको इन 3 चीज़ों को हलके गुनगुने पानी में 15 से 20 मिनट तक रख देना है और उसके बाद इस पानी से आपको नहा लेना है अगर आप डेली इस चीज़ को कर दी है तो आपको 5 दिन के अंदर आपकी स्किन पे काफी इच्छा निखार नजर आएगा इससे आपकी स्किन नैच्रल तरीके से ग्लोइंग हो जाएगी और साथ साथ स्किन अगर बेज आन है डल है वो भी डीपली क्लियर हो जाएगी और दोस्तों इससे आपकी स्किन पे इतना अच्छा निखार आएगा कि आप सोच भी नहीं पाएगे दोस्तों ये तीनों रेमेडीज नाच्रल हैं बहुत ही इजी हैं बनाने भी और यूज करने भी आप इने ट्राइ करके ज़रूर देखेगा इससे आपके स्किन नाच्रल तरीके से ग्लोइंग हो जाएगी और काफी ज़्यादा इंस्टेंट ग्लोव आपके स्किन पर नजर आपको चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हैं और दोस्तों मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकूर मत भूलिए और साथ में जो बैल आइकन है वो भी क्लिक करें ताकि मेरा आने वाला वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे बहले पहुंच स तो दोस्तों मिलते हैं कच्छी सी इंफोर्मेशन के साथ तब तक गुद बाई